जंगल के राजा को आपने हमीशा ही जंगल में अपनी ताकत का प्रदर्शन करते देखा होगा लेकिन कहते हैं न कि इस समय हमेशा एक जैसा नहीं होता है आज इस शेर का दिन भी खराब था जो इसने इस जंगली भैस को अकेला देख इस पर खात लगा बैठा लेकिन परिवार तो परिवार ही होता है इन दो भैसों ने इस शेर की योड़ दौर लगा दी और एक भैस ने इस शेर को अपने सिंगों से हवा में उठा देखा एसा इसने दो बार किया, इससे शेर की अकड़ किकाने आ गई और वो यहां से भागने में ही अपनी भलाई समझा अब इस क्लिफ को देखने के बाद आप भैसी जंकल का सबसे ताकतवर जानवर होता है एसा समझने की भूल मत किरिएगा क्योंकि हर बाप का एक बाप होता है यहां यह भैसा हाथियों की इलाके में गुस्मे की गलती कर बैठा जिसके बाद हाथियों के जूदि के सरदार ने इस भैसे को भी अपने सूद की ताकत का प्रदर्शन करते हुए हवा में उच्छाल जमीन पर पटक दिया इसके बाद भी हाथि ने दम नहीं ली यह भैसे पर अपने दातों और सूद का प्रहार जारी रखा और तब तक भैसे को नहीं छोड़ा जब तक वो अद्वरा नहीं हो गया दोस्तों वीडियो को लाइक कर दिजिए किसी लड़ाई को आप जीते लिया नहीं इस बात को आपकी काया नहीं बलकि आपकी हिम्मत और आपके इन पूर्ती दे तारीख कर दिया है इस बात का एक उडारण आप इस लड़ाई के माझ्यम से भी देख सकते हैं वी जगली बगरा भिना कुछ सोचे समझे अपने पार्म हाउस में गुसा है सांड के भावाने के लिए उससे भीड़ गया सांड भी इसे छुटा समझकर इसे भीड़ जाता है लेकिन ये बखरा भी कहां पीछे अटने वाला था बखरे की हिम्मत और अक्रामक रवये को देख अंतता सांड इस पार्म हाउस को छोड़ भागने में ये अपनी कलिमत समझते हुए यहां से नौदोई क्या रहो लेता है ऐसी एक लड़ाई शहर की भी देखिए जहां बखरे की हिम्मत के आगे सांड के पसीने छुट गए दोस्तों इस वक्त हमें आपके सपोर्ट की बहुत ज्यादा जरूरत है इसलिए हमारी चैनल को सब्सक्राइब करके हमें अपना सपोर्ट जरूर दे एक भूखे शेर को बस शिकारी की तलाश होती है फिर चाहे वो कोई भी जानवर क्यों नहों और अगर ऐसे में इन्हें जेबरा दिख जाये तो ये तो उसे कुछ इनिस रूम में देखते हैं जेबरे की जुन्ड का एक सदर से इस शेर के चंगुल में फल जाता है ये जेबरा खुद को बचाने की बहुत कोशिश करता है लेकिन शेर के जबडों की पकड़ कापी मजबूत थी पर ये जेबरा भी आखिर तक हार नहीं मानता और एक आखिरी कोशिश करते हुए खायल होती हुए भी खुद को शेर के चंगुल से आजात कर लेना है चलिए अब जब जब जंगल के राजा की बात चली रही है तो इनकी कुछ और ग्लिप्स भी देखी लेते हैं यहां इस चीते की मती मारी गई थी जो ये लंगूर और खुद की काबिल्यक को समझने में ना कि यह अपने शिकार को जिस जगह छपटना चाहता है वो उसका पैदाइसी दे रहा है और उसके लिए इस चिते को चक्मा देना कोई बड़ी बात नहीं होगी अगर चंगल के सबसे फूर्दिये जानवर के बारे में पूछा जाए तो हीरन को इसका दर्जा देना गलत नहीं होगा और अगर फूर्दि के साथ थोड़ी सी अखले भी लगा दी जाए तब तो फिर बड़े से बड़े दुश्मन को भी मात दिया जा सकता है ऐसी बुद्धी मता का इस्तिमाल करते आप इस एंटिलोग को भी देखिए जो इस जीदे के जबरों में फसने के बाद गुदको मरा हुआ दिखाने का नटक करता है और जब जीता इसे मरा हुआ समझकर इसे छोड़ता है ये जटपट उट खड़ा हो वहाँ से भाग जाता है पिछले वीडियो में हमने आपको दिखाया था ना कि डोड़ो पच्छे कितने जिद्धी और गुस्यल प्रविति के होते हैं यहां भी आप महीं देखें इस डोड़ो के अक्रामक रवय्य को जोड़ी ये गोरिला भी इनकी इलाके से बाहर भाग खड़ा होता है अगर आप इस किप को ध्यान से देखेंगे तो आप एक अजगर को जो की एक मगर मच के जब्रों में फसा हुया था उसे खुद को आजाद करते दिख रहे होगी तकिन अब एक नजर आप इस किप पर भी मार लीए यहां एक मगर मच्च ने एक अजगर के मुझ को अपने जबड़ों में फसा रखा है लेकिन अजगर भी ऐसे कैसे हार मान लेता इसने भी इस मगर मच्च को अपने कुंडली में अच्छे से जकर लिया मतलब हाल वही है हम तो डूबेंगे जानी लेकिन तुम्हें भी साथ ले डूबेंगे अब जरा इस घोड़े को देखिए यह चुपचा खां का स्वात ले रहा था लेकिन सामें इस मगर मच्च को देख न जाने इसे क्या सरा रसुची यह इस पर लत्वी चलाने लगा लेकिन दूसरी बार में तो इसकी अकल ठीकाने आ गई होगी नेवले और साम्पो की बीच हमिसाई 36 का अगणा रहा है जिसके चलते इन दोनों का जब्री सामना होता है तब तब एक गवा सांची तक तरह है अफ्रीका के एक इलाके में यहाँ एक ब्लैक मामबा का सामना एक नेवले से हो गया जिसके बाद इन दोनों के पीच एक बेहदी दिल्चस्प और लंबी लड़ाई हुई और ये तो हम और आपी जानते हैं कि एक नेवले के आगे साम कहा ठिकने हैं यहाँ भी वह हुआ लेक मामबा मारा गया